हेलो फ्रेंड्स, आज हम व्रत के टेस्टी पकोड़े बनाएंगे और आपका मेरे channel Rita Kitchen Company में स्वागत है। अगर आपको मेरी रेसिपी अच्छी लगे तो इसे लाइक करना, शेयर करना और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना। पकौड़ों के लिए Ingridients- लिए हैं 200 ग्राम kuttu का आटा, स्वाद अनुसार नमक, आधा स्पून लाल मिर्च, baking powder और दो कच्चे आलू लिए हैं जिसे हम राउंड शेप में काट लेंगे। और काटने के बाद इसके ऊपर थोड़ा सा नमक और लाल मिर्च डालकर इसको अच्छे से मिक्स कर लेंगे। फिर उसके बाद हम कुट्टू के आटे में थोड़ा baking powder डाल देंगे और लाल मिर्च, नमक भी स्वादानुसार डाल देंगे। फिर इसमें पानी डालकर इसका बैटर तैयार करेंगे। हम थोड़ा थिक बैटर तैयार करेंगे। बैटर हमारा तैयार है। अब हम पैन में ऑयल डाल देंगे। ऑयल कोई भी ले सकते हैं पकौड़ों के लिए, लेकिन मैंने यहाँ पे मस्टर्ड ऑयल लिया है क्योंकि ये हेल्दी होता है। इसे अब अच्छे से गर्म कर लिया है और अब हम बैटर में आलू को डिप करके डीप फ्राई करते जाएंगे। पकौड़ों को स्लो आंच पर पकाएंगे ताकि अंदर से अच्छे से पक जाएं। एक साइड से पकने के बाद पकौड़ों को पलट देंगे। अब पकौड़े हमारे तैयार हैं। अब चटनी बनाएंगे। चटनी के लिए हमने Coriander Leaves, Ginger, दही लिया है। अब हम Coriander Leaves को हमने अच्छे से वॉश कर लिया था। अब हम हमाम दस्ते में इसकी चटनी बनाएंगे। Coriander Leaves और Ginger को दोनों को पीस लेंगे। पहले थोड़ा Ginger पीस लेंगे, फिर उसके बाद हम Coriander Leaves भी डाल देंगे। वैसे तो चटनी मिक्सी में भी लोग बनाते हैं, लेकिन हमाम दस्ते की चटनी बहुत ही टेस्टी लगती है। इसको अब हम इसके अंदर थोड़ा दो स्पून दही डाल देंगे। अब हम स्वाद अनुसार नमक डाल देंगे और एक बटा चार चम्मच लाल मिर्च डाल देंगे। अब इन सबको अच्छे से मिक्स कर देंगे और ये swadisht chutney तैयार है। Vrat ke pakore और चटनी बनाने की ज़रूर ट्राई करें, आपको बहुत पसंद आएंगे। video देखने के लिए thank you so much.